दोस्तों excel में fully automatic advance cash book कैसे बनाएंगे आप देखिए। आपने बेसिक cash book के वीडियोस बहुत सारे देखे होंगे, बट इस video में आपके लिए advance fully automatic cash book sheet मैंने तैयार की है। तो डेमो आप देखिए, उसके बाद मैं सब कुछ आपको डिटेल में सिखाने वाला हूं। और दोस्तों इस video से डेफिनेटली आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो डेमो आप देखिए, यहाँ पे हमारे पास होंगी एंट्रीज, ये है डेबिट साइड, ये है क्रेडिट साइड। तो यहाँ पे है डेट, पर्टिकुलर्स, कैश और बैंक। दोस्तों यहाँ जो ट्रांजैक्शंस हम मेंटेन करेंगे ना, वो हम कैश और बैंक दोनों से करेंगे, ठीक है ना, कैश और बैंक दोनों से करेंगे। तो यहाँ पे हमारी एंट्रीज हो जाएंगी। ये जो एंट्रीज होंगी ये ऑटोमेटिक नीचे जो फॉर्मेट है और ये सीरियल नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिक आता रहेगा, ये हमें लिखने की जरूरत नहीं है, बस हमें डेट की एंट्रीज कर दी है। चलो इसको मैं बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। यहाँ जो ऊपर है ये मैंने समरी तैयार की है, एक डैशबोर्ड बना दिया है, और ये जो समरी है ना ये मैंने एंट्रीज के ऊपर तैयार की है, नीचे करेंगे तो वहां पे काफी दिक्कत होती है, है ना। तो यहाँ आप देखिए, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डेबिट सब टोटल है। टोटल हमारे पास जो अमाउंट डेबिट हुआ उसका सब टोटल कितना है, कैश में कितना अमाउंट आया और बैंक से कितना अमाउंट आया, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे क्रेडिट है, हमने किसी को दिया या कोई पेमेंट की तो टोटल कितना हमने अमाउंट दिया, कैश में कितना दे दिया और बैंक से कितना दिया है, तो वो सारी डिटेल आपको यहां दिखेगी। इसके बाद यहां जो एंट्री होंगी ना दोस्तों, सेम डेट की बहुत सारी एंट्रीज भी हो जाती हैं, होती हैं, है ना, cash book में तो होती हैं। यहाँ पे एक जैन, एक जैन, एक जैन। अगर हमें सर्च करना हो कि किसी एक पर्टिकुलर डेट में टोटल अमाउंट जो हमने हमारे पास डेबिट हुआ या क्रेडिट हुआ वो कैश में कितना हुआ, बैंक से कितना हुआ, तो ये आप सर्च भी कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे एक डेट डालता हूँ, मैंने डेट डाली एक एक दो हज़ार बीस, जैसे एंटर प्रेस किया तो इस डेट को टोटल जो कैश डेबिट हुआ वो इतना है और बैंक में जो कैश डेबिट हुआ वो इतना है। उसी तरह से यहाँ पे क्रेडिट भी आप सर्च कर सकते हो। अब यहाँ पे जब आप नई एंट्रीज करोगे ना तो ये सब कुछ ऑटोमेटिक अपडेट होगा, आपको रिफ्रेश करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। चलिए एक एंट्री मैं करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने इनको फ्रीज कर रखा ऊपर, ठीक है, इस तरह से आप देख सकते हो। मैं यहाँ पे केवल डेट डालूंगा, सीरियल नंबर डालने की हमें जरूरत नहीं है। मैंने एक डेट डाल दी एक एक दो हज़ार बीस। जैसे ही अगले सेल में हम आएंगे तो यहाँ पे सीरियल नंबर अपने आप आ गया। यहाँ पे मैंने पर्टिकुलर का नेम डाल दिया एक्स वाई जेड, और अभी आप यहाँ देखोगे डेबिट साइड में तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कैश में कितना है और बैंक में कितना है, है ना। तो मैं यहाँ पे कैश में क्या कर देता हूँ, दो सौ रुपये मैंने यहाँ पे डाल दिया और यहाँ पे मैंने बैंक में दो सौ रुपये, ठीक है ना, इस तरह से। तो आप यहाँ देखोगे ये ऑटोमेटिक अपडेट हो रहा है। यहाँ पे करेंसी आप कोई भी यूज कर सकते हो, इंडियन करेंसी यूज कर सकते हो, डॉलर या कुछ भी करेंसी आप अपने आप सेट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। सेम यहाँ पे क्रेडिट है, कोई भी एंट्री आप करोगे तो यहाँ पे वो ऑटोमेटिक मेंटेन होगा। सर्च करना हो तो यहाँ से आप कर सकते हो। तो ये कमाल की automatic cash book है दोस्तों, ये आप डाउनलोड भी कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और ये सीखने के लिए ना वीडियो पूरा देखिए, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। और दोस्तों जो हमारे चैनल पे नए है ना, पहली बार आए हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे बस एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो के नीचे जाइए, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक बटन पे क्लिक करते जरूर आना दोस्तों। उम्मीद करता हूं इस मेहनत के लिए आप बस एक लाइक तो इस वीडियो को दोगे ही। तो मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this interesting topic. तो सबसे पहले दोस्तों हम यहां नीचे एंट्रीज के लिए ऑटोमेटिक टेबल तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमें यहाँ पे हेडिंग्स लिखनी है। मैंने हेडिंग्स यहाँ पे डाल ली है, serial number, date, particulars, cash और बैंक, ठीक है ना। यहाँ हम इनको सेलेक्ट करेंगे इन सेल्स को, और ये जो एंट्रीज आपने शुरू की है वो की है बी ट्वेल्व सेल से, ठीक है ना। तो यहाँ इन सेल्स को हम सेलेक्ट करेंगे और इनको कर देंगे मर्ज, ठीक है ना, मर्ज एंड सेंटर कर देंगे। यहाँ पे लिख देंगे डेबिट। मैं सब कुछ आपको डिटेल से सिखाने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप, ताकि जो नए यूजर्स हैं जो अभी excel अच्छे से नहीं जानते उनको भी सब चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ हम क्या करेंगे, इन सेल्स को सिलेक्ट कर लेंगे, ये तो डेबिट के लिए हो जाएगा, कॉपी करेंगे और यहाँ पे एक कॉलम खाली छोड़ के यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल we, ठीक है, इस तरह से। ये जो विड्थ है इस कॉलम की, इसको हम कम कर लेंगे, ठीक है। ये हम क्यों छोड़ रहे हैं, और यहाँ पे भी एक कॉलम खाली इंसर्ट कर देंगे, सीरियल नंबर के बाद इंसर्ट कर दिया और इसको भी हम इस तरह से सेट कर देंगे। ऐसा हमने क्यों किया, तो सीट वन पे आप जाओगे, यहाँ देखिए जो गैप है ना, ये गैप अच्छा लग रहा है, है ना, हमारी सीट अच्छे से मेंटेन है। तो यहाँ पे सीरियल नंबर अलग है एक साइड और डेबिट और क्रेडिट दोनों अलग-अलग हमें दिख रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे ये जो कॉलम है इसको खाली छोड़ा है, इसकी जो विड्थ है इसको हमने कम कर दिया है, इस तरह से आप देख सकते हो, ठीक है ना। अब हम इन पे बॉर्डर लगा देंगे, इस सेल को, अ, सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल की दबा के रखो, बाकी सारे सेल्स को सेलेक्ट कर लो, ठीक है, इस तरह से कंट्रोल की दबा के रखो और यहाँ पे ऑल बॉर्डर आप लगा दीजिए। तो ऑल बॉर्डर मैंने लगा दिया और यहाँ इन दोनों सेल्स को हम सेलेक्ट कर लेंगे कंट्रोल दबा के और यहाँ पे हम लगा देंगे थिक आउटसाइड बॉर्डर, ये लगा दिया, ठीक है ना। और साथ ही इन सेल्स को हम हाईलाइट भी कर लेते हैं इस तरह से, सेलेक्ट करके और यहाँ से हाईलाइट कर दिया और बोल्ड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक एंट्री करके देखता हूँ। यहाँ पे मैंने, अ, सीरियल नंबर ऐसे ही डाल दिया 1 और यहाँ पे मैंने एक डेट डाल दी 1/1/2020, कोई भी एक पर्टिकुलर नेम डाल दिया और यहाँ पे कैश डाल दो कुछ भी और यहाँ पे बैंक का डाल दो। ये एक छोटी सी एंट्री मैंने कर दी। अब हमें करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे मैं, अ, बॉर्डर लगा देता हूँ, इस पे हम क्लिक करेंगे इस सेल पे और फिर से यहाँ पे इनको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम ये सिलेक्ट करेंगे और ऑल बॉर्डर हम लगा देंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे बहुत कुछ हमें सीखना है। अब नई एंट्री करेंगे हर बार तो हर बार बॉर्डर तो हम नहीं लगाएंगे और सीरियल नंबर भी हमें यहाँ पे ऑटोमेटिक रखना है। तो इसके लिए हम करेंगे क्या, यहाँ से ये सिलेक्ट करेंगे, ये डेबिट और क्रेडिट वाली हेडिंग छोड़ देंगे, इतना सिलेक्ट करेंगे, एक एंट्री कर ली और ये हेडिंग सिलेक्ट कर लेंगे, इसको टेबल में कन्वर्ट करेंगे। कंट्रोल टी हम दबाएंगे कीबोर्ड से और माई टेबल हैज हेडर इस पर हम क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। ऐसा करने से क्या हुआ, जो आपका ये डेटा था ये टेबल के फॉर्मेट में बदल गया। अभी इसको सिलेक्ट ही रहने दें, डिजाइन टैब पे हम जाएंगे और यहाँ पे आपको बहुत सारे डिजाइन मिल जाएंगे। ये सेकंड नंबर का ये डिजाइन आप लगा लीजिए, ठीक है, ये लगा लीजिए और यहाँ बैंडेड रो से टिक हटा दीजिए, ठीक है ना। अब ये डिजाइन तो लग गया टेबल पे। अब यहाँ आप देखोगे जो, जो कॉलम खाली थे ना, अब इसमें काफ़ी सारी दिक्कतें हुई हैं। अ, अभी मैं एक काम करता हूँ, ये जो आ, फिल्टर लगा हुआ है इसको भी हम हटा देते हैं, डेटा टाइप पे जाके फिल्टर को भी हटा दिया। अब जो कॉलम खाली थे, क्योंकि जो टेबल का फॉर्मेट होता है ना उसमें जो हेडिंग्स है वो खाली नहीं रह सकती। अगर आपने हेडिंग नहीं लिखी है तो excel अपने आप वहां पे कॉलम वन कॉलम टू इस तरह से हेडिंग जो है इंसर्ट कर देता है। अब ये कॉलम ब्लैंक था तो यहाँ पे कॉलम वन आ रहा है, इसको आप डिलीट कर नहीं सकते। तो मैंने अगर इसको डिलीट किया और फिर एंटर किया तो यहाँ पे फिर से आ गया, तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं चाहिए, तो इसको आप हटा दीजिए और यहाँ पे बस एक स्पेस की दबा दीजिए। तो स्पेस है ना, तो यहाँ पे अब ये दिखाई नहीं देगा। सेम यहाँ पे आपको करना है, ये हटा के स्पेस दे दीजिए, ठीक है, ये हो गया। अब ये जो कॉलम की विड्थ है इसको आप कम कर दीजिए इस तरह से, और यहाँ से भी इसको कम कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे एक समस्या और होती है टेबल के फॉर्मेट में, एक हेडिंग एक ही बार आएगी, अगर एक से ज्यादा कोई हेडिंग है तो वहां पे वो इस तरह से नंबर ऐड हो जाता है। यहाँ पे देखिए डेट है तो यहाँ पे डेट थ्री आ गया है, है ना। यहाँ पे पर्टिकुलर्स है तो पर्टिकुलर्स फोर आ गया है, क्योंकि एक टेबल के अंदर अगर आप टेबल का फॉर्मेट लगाते हो तो सेम कॉलम हेडिंग रिपीट नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो आपने करना क्या होगा, यहाँ डबल क्लिक करो, अपने आप ये ऐड हो गया, तीन को हटा दो। अगर मैं एंटर करूंगा तो फिर से यहाँ पे दो आ गया, कुछ ना कुछ आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे डेट लिखा हुआ है। तो हम इसको अलग करने के लिए क्या कर देंगे, इसमें एक स्पेस दे देंगे, तो ये जो सेल में लिखा हुआ है वो इस सेल से अलग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक स्पेस मैंने ऐड कर दिया है, ठीक है, ये हो जाएगा काम। एंटर कर दीजिए और इसी तरह से यहाँ डबल क्लिक करके ये पर्टिकुलर के बाद फोर लिखा हुआ है, इसको हटा के एंटर कर दीजिए और यहाँ पे आ, स्पेस एंटर, और यहाँ पे भी आप फाइव को हटा के एंटर कर दीजिए और यहाँ से भी इसको हटा के एंटर कर दीजिए, इस तरह से हो गया। अब ये जो कॉलम है पर्टिकुलर वाला कॉलम है, इसको सिलेक्ट करके और ये जो पर्टिकुलर है इसको सिलेक्ट करके थोड़ी सी विड्थ हम ज़्यादा कर लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे पर्टिकुलर्स का नेम लिखेंगे, हो सकता है नेम ज़्यादा बड़ा भी हो, हो जाए, ठीक है। सेम हम डेट के लिए भी कर लेते हैं थोड़ा सा, तो ये डेट मैं दोनों कॉलम्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ ताकि हमारा जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल दोनों पे बराबर लगे, मतलब विड्थ वगैरह सब कुछ बराबर रहे, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, आप इस सेल पे क्लिक कर लीजिए और इस सेल पे भी क्लिक कर लीजिए, दोनों डेट के सेल्स पे क्लिक करके यहाँ पे हमें डेट का फॉर्मेट बदलना है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूंगा और फॉर्मेट सेल पे जाऊंगा, कस्टम पे जाऊंगा और यहाँ से एक फॉर्मेट हम लगा देंगे D D M M Y Y. ये फॉर्मेट हम करेंगे सिलेक्ट, ओके कर देंगे तो यहाँ पे देखिए डेट इस तरह से आ जाएगी, ठीक है ना। और इस डेट को हम लेफ्ट साइड में कर लेते हैं या सेंटर में कर लेते हैं, तो मैंने इसको लेफ्ट साइड में कर दिया इधर, ठीक है ना। तो ये सेम फॉर्मेट दोनों पे लग गया। अगर आप यहाँ भी कोई डेट डालोगे तो ये यहाँ पे भी इसी तरह से दिखाई देगी। तो इतना काम हो गया। अब यहाँ पे बात आती है सीरियल नंबर की। अगर मैं यहाँ पे कोई एक एंट्री और कर देता हूँ तो यहाँ पे अभी सीरियल नंबर अपने आप ऐड नहीं हुआ, फॉर्मेट तो नीचे आ गया, बॉर्डर अपने आप नीचे आ गया, बट यहाँ पे सीरियल नंबर ऑटोमेटिक अभी नहीं आएगा। तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो फॉर्मूला आप देखना ये रिबन पे, यहाँ फॉर्मूला बार में, ठीक है ना। तो मैंने इस सेल में से इस वन को हटा दिया है और यहाँ पे मैं लगाऊंगा फॉर्मूला। आप ऊपर देख लेना, यहाँ पे इक्वल if, अगर ब्रैकेट ओपन, अगर इसके सामने वाला सेल, ये वाला सेल, ये ब्लैंक है, double quotes open double quotes close, blank है तो ये सेल ब्लैंक ही रहे जिसमें हम फॉर्मूला लगा रहे हैं। अदरवाइज, अदरवाइज यहां पे रोज का फॉर्मूला लग जाए, रोज ब्रैकेट ओपन। अब इस रोज के फॉर्मूले में हम यहां से रो काउंट करेंगे क्योंकि ये टेबल के फॉर्मेट में आ रहे हैं। अगर आप यहां इसमें से कोई रो काउंट करोगे, रोज काउंट करोगे तो दिक्कत आ जाएगी, है ना, प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप यहां से काउंट करो। ये सेल कौन सा है, अभी हम फॉर्मूला लगा रहे हैं कौन से सेल में है, बी थर्टीन। तो हम ए थर्टीन सेल से काउंट करेंगे। तो मैं यहां रोज के अंदर लिखूंगा ए थर्टीन, ए थर्टीन से लेके ए थर्टीन, ठीक है ना। जो पहला ए थर्टीन है, जो स्टार्टिंग रेंज है, इसको हम लॉक कर देंगे कीबोर्ड से एफ फोर दबा के इस तरह से। अब यहाँ पे हम दो ब्रैकेट बंद कर देंगे, एक तो हो गई रोज फॉर्मूला की, एक हो गई if formula की, एंटर कर देंगे तो यहाँ देखिए इतना काम हो गया, है ना। यहाँ पे वन था, नीचे अपने आप टू आ गया। अगर मैं नई डेट एंटर करता हूं एक फिर से, तो आप देखिए यहाँ पे क्या होगा, तीन अपने आप आ गया। तो इतना काम हमारे पास हो गया। यहाँ पे जो एंट्रीज हैं वो हम आसानी से कर सकते हैं। कॉलम का जो विड्थ है इस विड्थ को हम कम कर देंगे इस तरह से, और यहाँ से भी इसको हम कम करके रखेंगे इधर ऐसे। तो इतना काम हो गया। यहाँ पे हमने एंट्रीज के लिए सीट तैयार कर ली है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ ऊपर जाएंगे और इस सेकेंड रो को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ तक मर्ज कर देंगे। होम पे जाके मर्ज एंड सेंटर, यहाँ पे आप अपनी कंपनी का नेम लिख दीजिए जो भी है। इसके बाद आप इसको सेलेक्ट करो और यहाँ पे कोई भी कलर फिल कर दीजिए, बोल्ड साइज, ठीक है। इसके बाद यहाँ आपने इन सेल्स को मर्ज करना है, तीन सेल्स को, और मर्ज करके यहाँ पे आप लिखिए मंथ, कौन से मंथ के लिए है, जनवरी 2020, ठीक है। और यहाँ आप इन सेल्स को मर्ज कर दीजिए।
मर्ज सेल्स, और यहाँ पे आप लिख दीजिए cash book, और इसको थोड़ा सा सेंटर में कर लीजिए। मैंने मर्ज एंड सेंटर नहीं किया क्योंकि मर्ज एंड सेंटर करता तो ये cash book इस सेल के अगर सेंटर की बात करें तो यहाँ पे आता, ठीक है ना। तो इस तरह से ये हो जाएगा। यहाँ इसको सेलेक्ट करके कोई भी कलर फिल कर लीजिए इस तरह से, ठीक है। अब आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको डेबिट मतलब डेबिट साइड का जो हिसाब किताब है वो मेंटेन करना है। तो आप यहाँ इन तीन रोज को सिलेक्ट करोगे इस तरह से और मर्ज एंड सेंटर पे जाके यहाँ पे मर्ज अक्रॉस कर दोगे तो यहाँ पे कॉलम वाली जो लाइन थी वो हट गई इस तरह से, ठीक है ना। यहाँ इनको सिलेक्ट करके इन पे बॉर्डर लगा लेना, ऑल बॉर्डर लग जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे हमें लिखना है डेबिट सब टोटल, ठीक है, debit in cash, debit in bank. तो मैं यहाँ पे किसी दूसरी सीट से ये कॉपी करके ले आता हूँ, ठीक है ना, कंट्रोल सी, और यहाँ पे इनको पेस्ट कर लेता हूँ। लिखने में टाइम वेस्ट होगा, ठीक है ना। ये हो गया। यहाँ पे भी यही सेम कलर में फिल कर लेता हूँ, ये हो गया, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा। अब यहाँ पे हम फॉर्मूलेज लगाएंगे। अब यहाँ से भी इन तीन रो को हम करेंगे सिलेक्ट, ठीक है ना, और फिर से जाएंगे मर्ज अक्रॉस कर देंगे और यहाँ पे हम लगा देंगे बॉर्डर, ऑल बॉर्डर। अब यहाँ पे हमने डेबिट के लिए लिखा था तो इधर हम क्रेडिट के लिए लिख देंगे। तो मैं फिर से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पे मैंने कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। सेम कलर यहाँ पे हम लगा देते हैं इस तरह से, ठीक है दोस्तों। इन बाकी सेल्स को हम करेंगे मर्ज और यहाँ पे लिखेंगे समरी इस तरह से, ठीक है। और लिखने के बाद हम इस पे क्लिक करेंगे, इसको इस तरह से मिडिल में कर देंगे और सेंटर में ये है ही, साइज इसका थोड़ा सा ज़्यादा कर लेंगे और बोल्ड कर लेंगे, इसमें कोई डार्क कलर फिल कर देंगे इस तरह से, ठीक है। और इसका जो फॉन्ट कलर है ना, इसको हम वाइट कर देते हैं। इतना काम हो गया। अब यहाँ पे नीचे हमें सर्च करने के लिए बनाना है तो दो रो और ऐड कर लेते हैं इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे हमें सर्च के लिए बनाना है तो इनको हम करेंगे मर्ज, दो सेल्स को, दोनों को कर लीजिए सिलेक्ट इस तरह से, ठीक है, मर्ज अक्रॉस, और फिर यहाँ से यहाँ तक हम बॉर्डर लगा लेंगे, ऑल बॉर्डर, ठीक है। सेम यहाँ पे करना है हमें, इन दोनों सेल को सिलेक्ट करके मर्ज अक्रॉस और फिर यहाँ से यहाँ तक बॉर्डर, ऑल बॉर्डर, ठीक है। अब हमें यहाँ पे लिखना क्या है वो आप देख लीजिए। यहाँ पे search total debits for date, ये हेडिंग्स कॉपी कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है ना, और यहाँ पे इनको पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल we, और सेम मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल we, क्योंकि दोस्तों लिखने में टाइम वेस्ट होगा, video ज़्यादा लंबा हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं है। इतना काम हमारा हो गया कंप्लीट। अब यहाँ पे हम एक काम कर लेते हैं, आ, जैसे मैं आ, ये जो खाली सेल्स है ना, तो यहाँ पे मैं ये सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल की दबा के रखो आप, कंट्रोल की मैंने दबा के रखी कीबोर्ड से, और ये जो बाकी का सिलेक्शन है ना, जो हमने यहाँ पे लिखा है, इसके अलावा जो सिलेक्शन है इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, इस तरह से। और फिर हम यहाँ पे जो है कलर फिल कर देंगे कोई, ताकि हमारा डैशबोर्ड ये जो अच्छा लगेगा। और उसके बाद ही हम बाकी का यहाँ पे काम करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ कोई कलर आप सेट कर लीजिए, जो भी कलर, ये देखिए जो भी कलर आप सेट करना चाहते हो वो आप सेट कर लीजिए, ठीक है, इस तरह से जो भी कलर आपको सेट करना है। तो यहाँ पे हम क्या कलर रख लेते हैं, ये रख दिया, ठीक है, क्लिक हो गया, तो ये यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे एक सर्च का आइकन और लगा देते हैं, सिलेक्ट कर लेंगे ये सेल्स, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मर्ज कर देंगे और यहाँ पे आप गूगल से कोई भी सर्च की पीएनजी ले लीजिए। तो इसके अंदर मैं कलर फिल कर लूँगा, आ, ये इस तरह से मैंने व्हाइट कलर फिल कर लिया। आप गूगल पे जाके सिंपल कोई पीएनजी सर्च कर लीजिए सर्च के लिए, सर्च आइकन के लिए। तो ये रही, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहीं से, कंट्रोल सी, और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल we, ठीक है, इस तरह से। तो साइज इसका आप सेट कर लीजिए जैसे भी है। तो ये सर्च ये अच्छी लगेगी थोड़ी सी, यहाँ पे आप लगा दोगे तो। अब इतना काम हो गया दोस्तों। अब मैं कंट्रोल वन दबाता हूँ कीबोर्ड से, रिबन को हाइड कर देता हूँ। अब यहाँ पे जो हमारा काम रह गया ना, वो है फॉर्मुलेज का काम रह गया, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, डेबिट इन कैश की हमारे पास कैश जो डेबिट हुआ अमाउंट वो कैश में कितना हुआ, यहाँ पे हम लगाएंगे सम का फॉर्मूला। ये सिंपल यहाँ पे सम का लगाना है, इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, ठीक है। तो डेबिट साइड से कैश के जो सेल्स हैं उनको हम कर देंगे सिलेक्ट और बस एंटर प्रेस कर देंगे, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पे डेबिट इन बैंक का करना है, इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, ठीक है। और यहाँ से ये रेंज हम कर देंगे सिलेक्ट, क्योंकि हमने ये जो डाटा यहाँ पे मेंटेन किया ये टेबल के फॉर्मेट में है, तो नीचे हम नए रिकॉर्ड ऐड करेंगे ना तो ये फॉर्मुलेज अपने आप मेंटेन होते रहेंगे, अपने आप अपडेट होते रहेंगे, ठीक है ना। तो ये हमारे पास कैश आ गया और ये बैंक में आ गया, आप देख सकते हो यहाँ पे एक ही एंट्री कर रखी है मैंने अमाउंट। और यहाँ पे सब टोटल करना है कि टोटल कैश और बैंक का टोटल कितना हुआ, तो इक्वल करके आप लिखोगे this cell plus this cell, enter कर दिया तो ये हो गया। सेम इसी तरह से हम यहाँ पे लिखेंगे क्रेडिट के लिए इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, और यहाँ पे कैश मेंटेन करना है तो कैश वाले सेल एंटर कर देंगे, और यहाँ पे इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, और यहाँ पे हमें बैंक का जो है अमाउंट वो मेंटेन करना है तो ये एंटर कर दिया, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मान लीजिए मैंने हंड्रेड लिखा और यहाँ पे टू हंड्रेड लिखा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो ऑटोमेटिक मेंटेन हो रहा है, ठीक है। अब मैं ये कुछ एंट्रीज यहाँ पे कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा एक्स वाई जेड और यहाँ पे कुछ भी अमाउंट डाल दिया, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पे एक एंट्री और कर देता हूँ, और इस तरह से यहाँ पे मैंने एक खाली छोड़ दिया, केवल बैंक से मैंने ट्रांजैक्शन की, ठीक है, और बस इतना बहुत है। अब यहाँ देख सकते हो सब कुछ मेंटेन हो रहा है, है ना, सब कुछ मेंटेन हो रहा है। इनको आप सेलेक्ट कर लीजिए दोनों को, ठीक है, और होम पे जाके राइट साइड में कर दीजिए इस तरह से और बोल्ड कर दीजिए। और ये जो अमाउंट है ना, इन दोनों को आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने कंट्रोल की दबा के दोनों को सेलेक्ट कर लिया है। होम पे जाके लेफ्ट पे क्लिक कर दीजिए और थोड़ा सा अलाइन जो इनका जो वो है इंडेंटेशन वो थोड़ा सा सेट कर दीजिए इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे अब हमें क्या करना है, क्रेडिट सब टोटल इक्वल करके this cell plus this cell enter कर दिया। तो ये तो सिंपल था, बेसिक फॉर्मूलाज थे, ठीक है, इतना काम हो गया। अब हमारा जो काम है वो सर्च करने का है। तो यहाँ पे मैं कोई भी एक डेट लिखूं, मान लीजिए मैंने लिखा एक एक दो हज़ार बीस, ठीक है, तो इस डेट को टोटल कैश और आ, कितना है डेबिट हुआ जो और बैंक में कितना हुआ, तो वो हमें यहाँ निकालना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे लगाएंगे सम if formula. तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ, आप ऊपर देखिए, ठीक है, equal sum if bracket open. अब यहाँ पे सबसे पहले हमें रेंज देनी है कि क्राइटेरिया कहाँ चेक करना है। सम इफ नहीं आता तो आई बटन पे लिंक दे रखा है, वहां से देख सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, डिटेल में वीडियो बना रखा है, आप देखिए दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो रेंज, जो डेट चेक करनी है वो यहाँ पे चेक करनी है, कॉमा करके क्राइटेरिया कहाँ आपका, क्राइटेरिया इस सेल में होगा, कॉमा करके सम कहाँ से करना है, तो हमें अभी हमें यहाँ पे कैश लाना है, तो कैश वाले सेल्स को सिलेक्ट कर देंगे, एंटर कर देंगे। तो आप देख लीजिए यहाँ पे कैश का टोटल आ गया इस डेट को एक एक। तो अब ये दोनों ही एंट्रीज यहाँ पे एक एक की हैं। सेम यहाँ पे लगाएंगे equal sum if bracket open और यहाँ पे डेट्स की रेंज करेंगे सिलेक्ट, कॉमा क्राइटेरिया यही डेट होगी, कॉमा और इस बार हमें सम रेंज कहाँ से लेनी होगी, बैंक से, एंटर कर देंगे, ये काम हो गया। यहाँ पे भी हम वही काम कर देंगे, equal sum if bracket open, dates की रेंज कर देंगे सिलेक्ट, कॉमा क्राइटेरिया इस सेल में होगा, कॉमा हमें यहाँ पे कैश लाना है तो कैश वाले सेल्स, और फिर यहाँ पे भी same formula equal sum if bracket open और रेंज हमने डेट वाली दे दी, कॉमा ये cell criteria, comma bank, enter. तो हो गया काम। यहाँ पे आप डेट लिख दीजिए एक एक दो हज़ार बीस, ठीक है, एंटर करोगे तो यहाँ पे अपने आप जो है ये सब चीज़ मेंटेन होगी। तो इस तरह से दोस्तों हमने ये जो सीट है वो तैयार कर दी है। अब यहाँ एक एंट्री करके देख लेते हैं, चलिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अमाउंट कितना है, यहाँ पे कितना है, सर्च करके आप देख सकते हो। मैं यहाँ पे एक एंट्री कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे डेट डाल देता हूँ एक एक दो हज़ार बीस, ठीक है। अगले सेल में हम आए तो यहाँ पे आ, सीरियल, सीरियल नंबर अपने आप आ गया और यहाँ पे मैं एक एंट्री कर देता हूँ। किसी भी पर्टिकुलर का नेम आप टाइप कर दीजिए। पर्टिकुलर मतलब जिसने पैसा आपको दिया है, जिसने पैसा आपको, कोई कंपनी हो सकती है ABC X Y Z PVT limited, कोई एक्स वाई जेड मोटर्स या जो भी है, कोई कंपनी है, कोई भी बंदा है जिसने आपको पैसा दिया, उसका नेम होता है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उसने कैश में दिया, मान लीजिए एक्स वाई जेड पर्टिकुलर है, इसने मुझे कैश में दिया बारह सौ रुपये और इसने बैंक से मेरे को तीन हज़ार रुपये दिए, ठीक है, इस तरह से तो आपने मेंटेन कर दिया। अगर आप बैंक से ही रखना चाहते हो जो भी है तो वो आप रख दीजिए। यहाँ पे एक कॉलम और आप ऐड कर सकते हो, मान लीजिए चेक से आप बैंक किसी ने आपको चेक दिया है तो वो चेक नंबर ऐड करने के लिए आप यहाँ पे एक कॉलम और ऐड कर सकते हो दोनों साइड में, ठीक है ना। तो ये एंट्री होगी अपने आप, सब टोटल जो है अपने आप सब कुछ चेंज हो रहा है। सेम इसी तरह से आप यहाँ पे भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लिखा एक्स वाई जेड और यहाँ पे मान लीजिए अगली डेट में एक ट्रांजेक्शन हुआ दो एक दो हज़ार बीस को, ठीक है ना। यहाँ पे आपने पी क्यू आर लिख दिया, ठीक है, और यहाँ पे आपने बैंक से ट्रांजेक्शन किया, मतलब दिया किसी को, ठीक है, इस तरह से आपने तेईस सौ रुपये किसी को दे दिए। एंटर किया तो यहाँ पे लेखा जोखा पूरी डिटेल आपको मिलती रहेगी। टोटल क्रेडिट कैश में कितना किया है, बैंक से कितना किया है, टोटल कितना हुआ है, और यहाँ पे भी आपको डेबिट दिखता रहेगा। सर्च आप कर सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। ये प्रॉपर वर्क करिए सीट, तो इस सीट को आप डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और अगर आप इस ऊपर वाले डैशबोर्ड को यहीं की यहीं फ्रीज करना चाहते हो तो आपको इस रो पे क्लिक करना है, ट्वेल्थ वाली रो पे, सबसे नीचे वाली रो पे इसके, ठीक है, और व्यू टैब में जाना है और यहाँ फ्रीज पेन पे जाके फ्रीज पेन कर दीजिए, तो ये यहीं की यहीं फ्रीज हो गया, नीचे का डाटा ऊपर नीचे मूव करेगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये video आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज के लिए ना आप हमारे चैनल पे जाओ, एडवांस excel की प्लेलिस्ट देखो, बहुत कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा दोस्तों। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब करते जरूर जाइए। मिलता हूं दोस्तों अगले video में। Thank you दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।